हेलो दोस्तों, अगर आप MEDICAL PROFESSION से हो या DOCTOR हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत यूज़फुल वीडियो है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको टैक्स सेविंग के प्लान बताऊंगा। साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अगर आप इस फील्ड से बिलोंग कर रहे हैं तो कैसे आप अपना TAX PLANNING कर सकते हैं और कैसे आप अपना इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करेंगे। देखिए, अगर आप DOCTOR या कोई MEDICAL PROFESSION से बिलोंग कर रहे हो तो जब आप इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने जाओगे, सबसे पहले आप 26 ए एस फॉर्म डाउनलोड कर लीजिए। कुछ दिन बाद 26 ए एस फॉर्म की जगह पे ए आई एस और टी आई एस फॉर्म आ जाएंगे, तो आपको वो फॉर्म से आपको ये असर्टेन करना है कि आपका टोटल ग्रॉस रिसिप्ट कितना हुआ। अब ये DOCTOR या जो MEDICAL PROFESSION से बिलोंग कर रहे हैं वो हॉस्पिटल या दूसरा कोई नर्सिंग होम में अटैच्ड है या प्राइवेट प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो जो पैसा वो उन लोगों के पास आ रहा है उसमें हम लोग जानते हैं कि नॉर्मली सेक्शन 194 जे के तहत उनमें टीडीएस कट जाता है और टीडीएस कटने के बाद बाकी पैसा आपको मिलता है। ये 194 जे का जो टीडीएस है वो कौन डिडक्ट करता है? जो हॉस्पिटल या डायग्नोस्टिक सेंटर है वो डिडक्ट करके रख लेते हैं और आपको बचा हुआ पैसा देते हैं। जब आप रिटर्न फाइल करने जाते हो तो उस टीडीएस का आप एडजस्टमेंट कर सकते हो अपने जो इनकम टैक्स हुआ है उसी से। अब देखिए, मैं आपको एक ही इनकम को तीन तरीके से कैलकुलेट करके बताऊंगा कि कैसे आप टैक्स सेविंग या TAX PLANNING कर सकते हैं। तीन DOCTOR है, DOCTOR ए, बी और सी, तीनों का ही ग्रॉस रिसिप्ट हुआ है 30 लैक्स। ये सैलरी इनकम नहीं है, हम मान लेते हैं कि ये प्रोफेशनल इनकम है जो आपको हॉस्पिटल, डायग्नोस्टिक सेंटर या दूसरे प्रोफेशनल सेंटर से या हेल्थ केयर सेंटर से मिला है। अब देखिए, DOCTOR ए जो है वो normal provision of income tax apply कर रहे हैं और वो दिखा रहे हैं कि उनके एक्चुअल साल भर का खर्चा हुआ है 6 लाख रुपए। तो 30 लाख का हो गया ग्रॉस रिसिप्ट, 6 लाख का हो गया खर्चा, तो नेट इनकम आ गया 24 लैक्स। ये 24 लैक्स के ऊपर वो आप इनकम टैक्स पेमेंट करेंगे। वो चाहे तो ओल्ड स्कीम या न्यू स्कीम, यानी ओल्ड रेजिम या न्यू रेजिम, दोनों में जो उनके लिए बेनिफिशियल होंगे उसी हिसाब से वो अपना इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करेंगे और टैक्स का भुगतान करेंगे। और जो टीडीएस ऑलरेडी डिडक्ट हो चुका है उनका वो एडजस्टमेंट या क्लेम कर लेंगे। अब DOCTOR बी जो है वो थोड़ा स्मार्ट है DOCTOR ए से। देखिए, उन्होंने सेक्शन 44 एडीए का अप्लाई किया। सेक्शन 44 एडीए कहता है कि आपका जो ग्रॉस रिसिप्ट हुआ है, यानी जो 30 लैक्स आपका ग्रॉस रिसिप्ट है, उसमें 50% आप खर्चा यानी एक्सपेंसेस बोल के आप खर्चा का डिडक्शन क्लेम कर सकते हो। तो अगर 50% खर्चा वो क्लेम कर लेते हैं तो इनकम आ जाता है 15 लाख रुपए, जबकि मिस्टर ए का इनकम आ रहा था 24 लाख रुपए, पर मिस्टर बी का इनकम 15 लाख रुपए। तो जो टैक्स लायबिलिटी है मिस्टर बी का, यानी जो DOCTOR बी है उनका जो टैक्स लायबिलिटी है वो DOCTOR ए से कम हो गया, यानी DOCTOR ए का जो टैक्स लायबिलिटी था वो हायर था, DOCTOR बी का मॉडरेट हो गया।
अब आ जाते हैं DOCTOR सी में। DOCTOR सी जो है वो सबसे स्मार्ट DOCTOR है। क्यों? क्योंकि उन्होंने सेक्शन 44 एबीए का अप्लाई किया और टैक्स ऑडिट करवाया। अभी देखिए टैक्स ऑडिट का जो बेसिक फंड है मैं आपको बताना चाहता हूँ ताकि इसमें आपका जो दुविधा है वो क्लियर हो जाए। जो प्रोफेशनल्स है अगर उनका ग्रॉस रिसीव यानी जो ये ग्रॉस रिसीव आप 30 लाख रुपए देख रहे हैं, अगर 50 लाख रुपए से ज़्यादा हो जाता है तब उनको मैंडेटरीली टैक्स ऑडिट कराना पड़ता है, यानी तब उनके पास कोई ऑप्शन या चॉइस नहीं रहता है। पर जब उनका ये ग्रॉस रिसीव 50 लाख का नीचे है तब वो चाहे तो 44 ए बी का इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं देखिए मैं इसको आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। देखिए हमने DOCTOR बी में 44 एडीए अप्लाई किए थे। सेक्शन 44 एडीए में कहा जाता है कि अगर आप 44 एडीए अप्लाई करते हो तो 50% तक आपका जो खर्चा है उसको हम लोग यानी जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है वो आपका खर्चा अलाउ कर देते हैं। पर वहीं पे बताया जाता है कि अगर आप 50% से ज़्यादा खर्चे का डिडक्शन क्लेम करना चाहते हो तब आपको टैक्स ऑडिट कराने होंगे, यानी तब आपको 44 एबी में स्विच ओवर करने होंगे, इरेस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि आपका ग्रॉस रिसीप्ट 50 लाख का ऊपर है या नहीं। तो DOCTOR सी जो है उनका ग्रॉस रिसीप्ट है 30 लाख रुपए और उन्होंने टैक्स ऑडिट करवाए, तो उनका जो एक्सपेंसेस है ये मोर देन, माफ कीजिए पर लेस देन था, ये पर मोर देन 50% वो जो खर्चा है वो क्लेम करेंगे। तो अगर मान लीजिए कि 30 लाख रुपए का वो 60% खर्चा क्लेम कर लेते हैं तो यानी उनके पास बच जाते हैं 40% इनकम, तो 30 लाख का 40% आ जाता है 12 लाख रुपए। तो देखिए कोई भी इनकम जो 15 लाख से कम हो, यानी DOCTOR बी का जो इनकम है उससे कम ही इनकम वो डिक्लेयर कर रहे हैं, तो इस वजह से वो लोअर टैक्स पेमेंट कर रहे हैं। I hope कि आज का ये जो वीडियो है इस वीडियो से आपको ये समझ में आ चुका है कि जो MEDICAL PROFESSION या DOCTOR है उन लोगों को कैसे TAX PLANNING करना पड़ता है और कैसे वो अपना income tax return file करेंगे। सेक्शन 44 एडीए और ये नॉर्मल प्रोविजन वाला जो चीज़ है ये कोई भी प्रोफेशनल खुद से रिटर्न फाइल में उसको क्लेम कर सकते हैं, यानी खुद फाइल करके इसका डिडक्शन क्लेम कर सकते हैं। पर सेक्शन 44 एबी का जो आपका बेनिफिट है वो लेने के लिए आपको टैक्स ऑडिट कराने पड़ेंगे और तब आपको कोई प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट से आपका जो इनकम टैक्स का बुक्स है उसको ऑडिट कराने होंगे। फ्रेंड्स आई होप कि आज के इस वीडियो से आपको TAX PLANNING के बहुत सारे यूजफुल वीडियो मिले हैं। अगर आपका इस रिलेवेंट कोई भी क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, बहुत जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में।